नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Ashish Rathore. Indian Rail Dynamics channel में आपका स्वागत है। अगर आज आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो कंटेंट पसंद आए सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुरू करते हैं आज की वीडियो। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं अभी हमारे देश में जो दशक का सबसे बड़ा रेलवे एक्सीडेंट हुआ था, बहुत दुखद घटना रही थी, उड़ीसा रेल हादसा जो कि बालासोर में हुआ था। दोस्तों इस रेल हादसे को आज एक महीने से भी ज़्यादा हो चुका है। दो जून दो हज़ार तेईस को ये दुखद घटना घटी थी, जिसमें एक ही ट्रैक पर खड़ी हुई मालगाड़ी पर सीधा टक्कर मार दी थी coromandal express ने। बहुत ज़्यादा बुरा हाल हुआ था पूरी ट्रेन का और पूरा लोकोमोटिव मालगाड़ी में चढ़ता हुआ आगे तक चला गया था। बहुत दुखद घटना थी। दो सौ चौरानवे लोगों ने इसमें अपनी जान गंवाई थी और इसके बारे में फिर बाद में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन मैंने करके आपको बताया था क्या क्या कारण हो सकते हैं घटना के पीछे, टेक्निकल कारण। इसमें मैंने आपको समझाया था स्विच जो कि इसके पीछे रिस्पॉन्सिबल हो सकता है, जिसकी वजह से ट्रेन ट्रैक चेंज करती है या फिर ट्रैक चेंज नहीं करेगी, ये भी स्विच पे डिपेंड करता है। उस स्विच के साथ छेड़खानी आखिर कैसे हो सकती है। रिले जो कि इसमें बड़ा पार्ट निभाते हैं और रिले रूम वहाँ पर किस तरीके से क्या किया जा सकता है समझाने की मैंने आपको कोशिश करी थी। आप इस वीडियो को भी देख लीजिएगा। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ अभी इस केस में क्या हुआ है, क्योंकि एक महीना हो चुका है। देखिए, अभी कमिश्नर ऑफ रेलवे सेफ्टी जो कि रिस्पॉन्सिबल होता है रेलवे के सभी जो भी नए प्रोजेक्ट होते हैं उन प्रोजेक्ट में सेफ्टी के सभी मेजर्स का पालन किया जा रहा है कि नहीं, उन उसका पूरा टेस्ट करते हैं, फिर उसको हरी झंडी दिखाते हैं। साथ में ही अगर कोई ऐसी दुर्घटना हो जाती है तो उसकी भी इंक्वायरी यही लोग करते हैं। इन्होंने पूरी रिपोर्ट सौंपी थी रेलवे को और सी बी आई को। उसके बाद इस रिपोर्ट में एक चीज़ तो सामने आ गई थी कि बालासोर रेल हादसे में सिग्नलिंग में कहीं ना कहीं कोई ना कोई तो एरर था जो कि ह्यूमन द्वारा हो सकता है। कहीं ना कहीं इसमें मैनुअली किसी व्यक्ति ने कुछ ना कुछ तो गलती करी है। वो गलती करी है जानबूझ के वो तो मालूम अभी नहीं है, मीडिया में अभी नहीं बात आई है। लेकिन अभी बड़ी खबर ये आ रही है कि सी आर एस के बाद में सी बी आई को ये केस सौंप दिया गया, जिन्होंने अपने ढंग से पूरा इन्वेस्टिगेशन किया। सी आर एस की रिपोर्ट के अनुसार सी बी आई के पास जो भी डाटा आया उन्होंने उसके अकॉर्डिंग बहुत सारे कदम उठाए हैं, जिस वजह से उन्होंने अभी तीन रेलवे एम्प्लॉयज़ को अरेस्ट कर लिया है। फ्राइडे तक यानी कि कल तक वो सी बी आई की कस्टडी में रहेंगे और उनसे होगी बड़ी पूछताछ जो कि बहुत ज़्यादा खुलासे कर सकती है इस एक्सीडेंट के बारे में। यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ अभी एक और नया चीज़ हुआ है। साउथ ईस्टर्न रेलवे के जनरल मैनेजर अनिल मिश्रा ने बताया कि सात रेलवे एम्प्लॉयज़ को सस्पेंड कर दिया गया है। अभी सात रेलवे एम्प्लॉयज़ को सस्पेंड किया गया है, वो सी आर एस की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग ही किया गया है, क्योंकि इन सभी का कोई ना कोई रोल इस एक्सीडेंट में पाया गया है। और जिसमें आपको मैं बता देता हूं, सबसे पहला जिनका नाम है वो है स्टेशन मास्टर बहनगा स्टेशन, जो कि मेन स्टेशन था जहां पर ये एक्सीडेंट हुआ है। एस बी मोहंती उनका नाम है, उनको सस्पेंड कर दिया गया है।
अलॉन्ग विथ छह रेलवे एम्प्लॉयज और है जिनको सस्पेंड किया गया है। इसमें से तीन को तो सी बी आई ने अरेस्ट कर लिया है, उनके मैं आपको नाम बता देता हूं। Senior signalling section engineer Arun Kumar Mohanta, Mohammad Aamir Khan and technician Pappu Kumar, ये सभी बड़े पद पर थे, रेलवे के एम्प्लॉय थे और इन तीनों का रोल जो है इस एक्सीडेंट में पाया जा रहा है। देखिए, सिग्नलिंग से रिलेटेड डिपार्टमेंट के लोग लग रहे हैं और इन लोगों का कोई ना कोई रोल है, कहीं ना कहीं यही कारण है कि इनको कस्टडी में लिया गया है। इसके साथ में तीन लोगों का नाम अभी मीडिया में उजागर नहीं किया गया है, वो तीन लोग कौन हैं जल्द ही उनका नाम भी आने वाला है, बताया जा रहा है। और यहाँ पर चार लोगों के नाम आपको पता लग गए हैं। इसमें जो अरुण कुमार मोहंता है और टेक्नीशियन पप्पू है, ये पोस्टेड थे बालासोर में, और जो मोहम्मद आमिर है वो पोस्टेड था सोरो में, और बालासोर और सोरो स्टेशन के बीच में ही ये एक्सीडेंट हुआ है। तो इन तीनों लोगों का रोल इसमें काफ़ी ज़्यादा माना जा रहा है। अब देखना यह है क्या ये गलती से हुआ है या फिर ये जानबूझ के किया गया है। कहीं ना कहीं इलेक्ट्रिकल सर्किटरी से जो कि रिले से रिलेटेड है छेड़खानी तो हुई है, ये बात तो पक्की है, जो कि हम समझ सकते हैं, जो कि मैंने आपको बताया भी था। तो दोस्तों, कोई भी अगर इसमें नई अपडेट आती है मैं आप लोगों को वीडियो बना करके ज़रूर बताऊंगा। आज के लिए इतना ही। वंदे मातरम, भारत माता की जय।